हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम देखने वाले हैं जो हमारी sgpgi में क्या हुआ है, vacancy आई हुई है। तो देखने वाले हैं हम इसमें कौन सी vacancy आई है, किस किस डिपार्टमेंट में आई है। तो आप ये vacancy ज़रूर से ज़रूर भरिएगा। और तो इसमें हम देखने वाले हैं कौन कौन सी vacancy आई है। इसमें vacancy आपकी civil की है, आपकी इलेक्ट्रिकल की है, mechanical की हैं और भी बहुत सारी vacancy हैं। तो मेन जो है इसमें क्या मांगा गया है, आपका डिप्लोमा मांगा गया हुआ है। तो आप इस वीडियो को पूरा शुरुआत से आखिरी तक देखिएगा। क्यों? क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि ये जो एग्ज़ाम है इसका सिलेबस क्या होने वाला है, एग्ज़ाम का पैटर्न क्या होगा और आपका एग्ज़ाम और इसकी डेट क्या है, ठीक है, इसकी डेट की फॉर्म स्टार्टिंग की कितनी है और कब तक आप इसे फिल कर सकते हैं। तो सारा का सारा आपको चीज़ें इस वीडियो में मिल जाएंगी। तो आप इस वीडियो को शुरुआत से आखिरी तक देखिएगा। तो बात कर लें, ये जो फॉर्म आया हुआ है तो इसमें देखिए इसका जो फॉर्म है इसकी डेट स्टार्टिंग कब से है, तो आप इसको क्या है तो पच्चीस पच्चीस जनवरी 2022 से भर सकते हैं। और इसकी जो लास्ट डेट है, लास्ट डेट कितनी है आपकी, लास्ट डेट आपकी 14 फरवरी 2022 है। आप इसको 14 फरवरी 2022 तक भर सकते हैं। तो इसमें देखने वाले हैं कि ये जो vacancy है इसमें आपका किस डिपार्टमेंट में, मतलब किस किस ब्रांच में कितनी vacancy आई है, तो आप इसे देख लीजिए। तो इसमें जो देखिए जो मेन है वो मैं आपको बता दे रहा हूँ, जो आप, आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम बात करते हैं civil engineering की, हम बात कर लेते हैं तो इसमें आपकी civil की कितनी आ रखी है, civil की आपकी आई है टोटल नौ vacancy, नौ में चार जनरल है, एक ओबीसी है, एस सी एस टी की है, ठीक है। और अगर हम junior engineer electrical की बात कर लें तो इसमें टोटल आपकी चार vacancy हैं, दो आपकी ओ जनरल की हैं और ये है एक है। और mechanical की बात कर लें तो इसमें टोटल दो vacancy है, एक जनरल की है और एक एससी की है। तो आप इसको पूरा जो नोटिफिकेशन है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहाँ पे भी जाके इसको पढ़ सकते हैं। अगर आप स्टेनोग्राफर की बात कर लेते हैं तो इसमें टोटल बाईस vacancy हैं, आठ जनरल की होंगी आपकी, दो एससी की, ओबीसी की और एससी एसटी की होंगी, ठीक है। तो इस टाइप की टोटल vacancy है। और इसे क्या है, जिन लोगों ने पहले भी इसकी vacancy आई थी तो उन्हें दोबारा फिर से अप्लाई करना है। तो इसमें फ़ीस देख लेते हैं कि इसकी कितनी फ़ीस होगी। तो देखिए जो जनरल और ओबीसी वाले हैं उनकी फ़ीस कितनी होगी, एक हज़ार एक सौ अस्सी रुपये होगी और एस सी एस टी वालों की फ़ीस हो जाएगी सात सौ आठ रुपये होगी। तो इसकी जो फ़ीस है वो बहुत ही ज़्यादा है, तो आप इसको सोच समझ के भरिएगा। अगर आप इतनी फ़ीस को अफोर्ड कर सकते हैं तो आप इसको भरिए, क्योंकि ये जो डिपार्टमेंट है इसमें जो पेपर का एग्ज़ाम का पैटर्न है या फिर एग्ज़ाम है, इसका कोई भी डेट फिक्स नहीं होती कि एग्ज़ाम कब होगा कब नहीं होगा। तो इसको अगर आप भरना चाहते हैं तो आप भर सकते हैं, क्योंकि इस टाइम पे बहुत सारी vacancy आई हुई हैं, तो आप उन्हें भी अप्लाई कर सकते हैं।
तो हम देख लेते हैं कि इसमें आपका पैटर्न क्या रहेगा एग्ज़ाम में और क्या-क्या चीज़ें मांगी गई हैं। तो एक इंपॉर्टेंट बात ये भी, जो भी देखिए civil engineering की ये जो जॉब आई है civil, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल की आपकी, तो इसमें क्या है आपको मतलब डिप्लोमा होना चाहिए, फर्स्ट क्लास डिप्लोमा होना चाहिए और दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए आपको। कितना, टू ईयर एक्सपीरियंस आपको होना चाहिए, ठीक है। अब चाहे आपने सिविल से डिप्लोमा किया हो उसमें भी दो साल का मांगा है, इलेक्ट्रिकल से किया हो वहाँ भी मांगा है, और मैकेनिकल से किया हो वहाँ पे भी, मतलब आपका जो दो साल का एक्सपीरियंस है ये इन्होंने क्या किया है, कंपलसरी कर दिया है। और अगर हम स्टेनोग्राफर की बात कर लेते हैं तो इसमें भी आपका क्या है टाइप, मतलब इन्होंने क्या मांगा है, ग्रेजुएशन मांगा हुआ है, और जो हिंदी में टाइपिंग है अस्सी डब्ल्यू पी एम है, और आपकी जो इंग्लिश है वो आपकी इतनी है। तो ये सारी चीज़ें दी हुई हैं, तो आप इसे ध्यान से पहले पढ़ लीजिएगा, उसके बाद ही आप अपना फॉर्म अप्लाई करिएगा। अगर हम इसके प्रोसेस की बात कर लें तो जो इसका प्रोसेस है आपका, तो इसमें देखिए प्रोसेस का एक सीधा सा है, इन्होंने क्या किया है, पहले आपका क्या होगा, आपका स्किल टेस्ट होगा, ठीक है। स्किल टेस्ट पा, पास करने के बाद स्किल टेस्ट क्या होगा आपका कॉमन होगा, तो आप उसे सारे बच्चे देंगे और उन्हें पास कर दिया जाएगा। और उसके बाद जो सिलेक्शन का मेन प्रोसेस होगा वो आपका सी आर टी होगा। मेन प्रोसेस आपका क्या है, सी आर टी है, मतलब कॉमन रिक्रूटमेंट टेस्ट, और इसी के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा। और जो एग्ज़ाम है ये दो घंटे का होगा और उसमें आपके सौ क्वेश्चन आने वाले हैं। सौ क्वेश्चन में क्या क्या आएगा आपका, अगर हम बात कर लें सौ क्वेश्चन है उसमें आपके साठ आपका जो अगर आपने सिविल से कर रखा है डिप्लोमा तो सिविल के होंगे, इलेक्ट्रिकल से किया तो इलेक्ट्रिकल होंगे, मैकेनिकल से किया है तो मैकेनिकल के होंगे। और उसके बाद जो चालीस होंगे उसमें आपका general English, general knowledge, reasoning और आपका मैथमेटिकल एप्टीट्यूड आएगा। और इसमें एक मार्क्स का आपको एक क्वेश्चन के लिए एक मार्क्स मिलेगा और वन बाई थर्ड इसकी क्या है, निगेटिव मार्क्स है। तो ये चीज़ें हैं जो, और इसकी जो फाइनल लिस्ट बनेगी वो आपकी किस पे बनेगी, जो आपका ये मतलब जो बोलते हैं रिटर्न एग्ज़ाम होगा, मतलब रिटर्न मतलब जो सी आर टी है उसी के बेसिस पे आपका एग्ज़ाम होगा। तो ये S S G P G I में जो vacancy आई थी इसकी मैंने आपको डिटेल बता दी है। और अभी बहुत सारे डिपार्टमेंट में आई है वो भी आप देख सकते हैं। डी ट्रिपल एस बी में आई है, जे ट्रिपल एस सी में आई है, आपका R M S S B में आई है। तो आप ये सारे डिपार्टमेंट में भी भर सकते हैं। अगर आपको इनसे रिलेटेड कोई नोटिफिकेशन नहीं मिल रहा है तो आप नीचे हमें कमेंट करके बताइएगा, तो हम उस पर भी आपको एक वीडियो बना के दे देंगे। तो thank you for watching this video.